Welcome back everyone, welcome to civil services study. 51 test complete हो गए थे UPSC Civil Services Prelims के लिए, यह है टेस्ट नंबर 52। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है 23 दिसंबर 2020 और फोकस करेंगे Current Affairs के प्रश्नों पर। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। आत्मनिर्भर भारत मिशन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, आत्मनिर्भर भारत मिशन जो है उसका उद्देश्य है वैश्विक बाजार में आवश्यक सुधार करके आयात निर्भरता में कटौती करना। ठीक है, यानी निर्यात को बढ़ावा देना होगा। आत्मनिर्भर भारत मिशन जो है वो कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान गृह मंत्री द्वारा लॉन्च किया गया था। बताइए कौन सा करेक्ट है। इस तरह के मिशन को कौन लॉन्च करता है, गृह मंत्री या प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति? देखिए प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया था, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला सही है। तो केवल एक इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आत्मनिर्भर भारत मिशन में जो है कुटीर उद्योग, एमएसएमई, मजदूर हो गए, मध्यम वर्ग हो गया और उद्योगों सहित जो है विभिन्न वर्गों और सेक्टरों को भी जो है इसमें शामिल किया गया है। आत्मनिर्भर भारत मिशन का उद्देश्य वैश्विक बाजार में हिस्सेदारी प्राप्त करने हेतु सामानों की गुणवत्ता और सुरक्षा में आवश्यक सुधार करके आयात निर्भरता में कटौती करना है। आत्मनिर्भर भारत मिशन से मेक इन इंडिया इनिशिएटिव में बढ़ोतरी को भी बढ़ मेक इन इंडिया इनिशिएटिव में जो है बढ़ोतरी की भी उम्मीद है, जो भारत में विनिर्माण को प्रोत्साहित करेगा। क्या करेगा? विनिर्माण को प्रोत्साहित करता है। आत्मनिर्भर भारत मिशन को कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया था, ठीक है, गृह मंत्री ने नहीं, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। इसने गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताने कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। क्रिप्टो करेंसी एक ऐसी मुद्रा है जिसका संचालन प्रत्येक देश के, प्रत्येक देश के सेंट्रल बैंक यानी केंद्रीय बैंक द्वारा किया जाता है। यानी एक तरह से एग्जाम्पल के तौर पर समझे तो भारत में क्या आरबीआई ने किया था क्या? देखिए क्रिप्टो करेंसी को ना तो कोई देश, ना ही उस देश की कोई संस्था, ना ही कोई डिपार्टमेंट, ना ही कोई केंद्रीय बैंक संचालित करता है। गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, ये तो कई बार बताया होगा ना हमने। देखिए क्रिप्टो करेंसी में लेन देन संबंधी सभी जानकारियों को कूटबद्ध यानी इनक्रिप्ट तरीके से विकेंद्रीकृत डेटाबेस में सुरक्षित रखा जाता है। बिल्कुल ये दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है और ये पहला वाला सरासर गलत है। केवल दो बी इसका आंसर हो जाएगा। तो दो सही है यहाँ पर, पहला वाला गलत है। क्रिप्टो करेंसी एक ऐसी मुद्रा है जो कंप्यूटर एल्गोरिथम पर बनी होती है और इसमें लेन देन संबंधी सभी जानकारियाँ होती हैं उनको कूटबद्ध तरीके से विकेंद्रीकृत सुरक्षित रखा जाता है। ठीक है, विकेंद्रीकृत डेटाबेस में सुरक्षित रखा जाता है। देखिए अमूमन रुपया हो गया, डॉलर हो गया, यूरो हो गया और अन्य मुद्राओं की तरह ही इस मुद्रा का संचालन किसी राज्य, देश, संस्था या सरकार द्वारा नहीं किया जाता। यह एक डिजिटल करेंसी होती है जिसके लिए क्रिप्टोग्राफी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आमतौर पर इसका प्रयोग जो है किसी सामान की खरीदारी या कोई सर्विस खरीदने के लिए किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। क्षुद्रग्रह या एस्टेरॉयड से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट हैं यहाँ पर और बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। देखिए, क्षुद्रग्रह जो होते हैं वो अंतरिक्ष में तैरते एक प्रकार के मलबे के ढेर होते हैं क्या? यह अपने आकार में ग्रहों से छोटे और उल्कापिंडों से बड़े होते हैं क्या? अधिकांश क्षुद्रग्रह शुक्र और मंगल ग्रह के बीच स्थित हैं, जो स्वयं भी सूर्य की परिक्रमा करते हैं क्या? ये थर्ड वाली लाइन बहुत पूछी जाती है स्टेटमेंट में और गलत कराने के लिए रखी जाती है। अधिकांश क्षुद्रग्रह एस्टेरॉयड मंगल और बृहस्पति के बीच स्थित हैं, और जैसे सारे ग्रह घूम रहे हैं ना, वैसे ये भी सूर्य का चक्कर काटते रहते हैं। तो गलत है यहाँ पर, ये शुक्र की जगह बृहस्पति को होगा तभी सही होगा। बाकी अंतरिक्ष में तैर तो रही हैं, मलबे के ढेर हैं, करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। और ग्रहों से छोटे और उल्का पिंडों से जो है बड़े होते हैं। तो केवल एक और दो सही हो गया यहाँ पर, थर्ड को एलिमिनेट करिए, दो कटेंगे, सी इसका आंसर हो जाएगा। तो तीन सही नहीं है क्योंकि क्षुद्र ग्रह अथवा एस्टेरॉयड जो है अंतरिक्ष में तैरते एक प्रकार के मलबे के ढेर होते हैं, जिन्हें लघु ग्रह भी कहा जाता है। यह अपने प्रकार, यह अपने आकार में ग्रहों से छोटे और उल्का पिंडों से जो है बड़े होते हैं। अधिकांश क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच स्थित हैं, ठीक है। ये सब भी सूर्य की परिक्रमा करते हैं। सिरस क्षुद्र ग्रह सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह है, कौन सा? सीरस। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। हींग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। देखिए, हींग जो है भारत में उच्च मूल्य की एक मसाला फसल है जिसे फेरुला अस्सा फोटिडा नाम के पौधे से प्राप्त किया जाता है। किससे? फेरुला अस्सा फोटिडा। हींग के पौधे के वृद्धि के लिए जो है ठंडी और शुष्क परिस्थितियां अनुकूल होती हैं। की कर देते हैं, हींग के पौधे की वृद्धि के लिए ठंडी और शुष्क परिस्थितियां अनुकूल होती हैं। सही है, करेक्ट है, पहला भी सही है, दोनों के दोनों सही हो गए, सी हो गया इसका आंसर। तो क्यों पूछा गया प्रश्न, क्यों न्यूज़ में है? देखिए, हाल ही में C S I R I H B T ने पहली बार भारतीय हिमालय क्षेत्र में क्या किया है? असाफोटिडा मतलब हींग की खेती शुरू करके जो है इतिहास रचा है। हींग जो है भारत में उच्च मूल्य की एक मसाला फसल के साथ भारतीय रसोई का एक प्रमुख मसाला भी है, ठीक है। बहुत महंगी मिलती है ये, देखा होगा आपने छोटी सी डिब्बी, ठीक है।
उसके चार्ज बहुत होते हैं, मतलब काफ़ी मूल्यवान है हींग। देखिए इसे जो है फेरुला अस्सा फोर्टिडा नाम के पौधे से जो है प्राप्त किया जाता है। हींग के पौधे की वृद्धि के लिए बात करें तो ठंडी और शुष्क परिस्थितियाँ अनुकूल होती हैं और इस तरह की लाइन सिविल सर्विसेज या स्टेट पीसीएस के लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर यहाँ गर्म, अगर यहाँ रख देता गर्म और शुष्क परिस्थितियाँ अनुकूल होती हैं तो गलत हो जाता है स्टेटमेंट, क्योंकि ठंडी और शुष्क परिस्थितियाँ अनुकूल होती हैं। दुनिया में फेरुला पौधों की लगभग जिसे प्राप्त किया जाता है 130 प्रजातियाँ हैं। नंबर फाइव है चौधरी चरण सिंह से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। ये भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे, इनकी जयंती को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। बताइए कौन सा सही है? चौधरी चरण सिंह भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे, क्या करेक्ट है? इनकी जयंती को अभी तेईस दिसंबर में इनका बर्थडे था, राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाते हैं। सी है इसका आंसर। तो देखिए भारत में हर साल तेईस दिसंबर को अर्थव्यवस्था में भारतीय किसानों की भूमिका को याद करने के लिए राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण चौधरी चरण सिंह जी की जयंती के दिवस के रूप में मनाया जाता है। वे वे कौन? चौधरी चरण सिंह किसानों, किसान हितैषी नीतियों को लाए और किसानों के कल्याण के लिए उन्होंने काम किया। वह भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे। उन्होंने 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक जो है भारत के प्रधानमंत्री के रूप में सेवा दी थी चौधरी चरण सिंह ने। तो एक सीधा सा स्टेटमेंट है, तेईस दिसंबर को होता है चौधरी चरण सिंह जी की जयंती और इनकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाते हैं हम क्या? राष्ट्रीय किसान दिवस। सीधा सीधा है, पूछा जा सकता है किसी भी परीक्षा में। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। तेंदुए की स्थिति रिपोर्ट 2018 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, हाल ही में जारी भारत में तेंदुए की स्थिति रिपोर्ट 2018 के अनुसार 2014 से अब तक, यानी अब तक नहीं मतलब 2014 से 18 तक चार वर्षों में, कितने वर्षों में? चार वर्षों में भारत के भीतर तेंदुए की आबादी केवल 10% बढ़ी है। ये रिपोर्ट कहती है कि सबसे ज़्यादा तेंदुए जो हैं वो कर्नाटक में पाए गए हैं। बताइए, बिल्कुल कुछ भी ऊपर नीचे सही हो सकता है। यहाँ कर्नाटक की जगह कोई दूसरा स्टेट भी हो सकता है। अब ये केवल बर्ड यहाँ लगा रखा है, क्या पता दस प्रतिशत भी ना बढ़ी हो या फिर ठीक ठाक बढ़ी हो। तो गलत है फिलहाल पहला वाला स्टेटमेंट, क्योंकि भारत में तेंदुआ स्थिति रिपोर्ट 2018 के अनुसार 2014 से लेकर 18 के बीच यानी चार वर्षों में भारत के भीतर तेंदुओं की संख्या 60 प्रतिशत तक बढ़ी है। ये गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। और भारत स्थिति, भारत में तेंदुए की स्थिति रिपोर्ट 2018 के अनुसार सर्वाधिक तेंदुए मध्य प्रदेश में है, कर्नाटक में नहीं है। कर्नाटक जो है फॉलोइंग है, मतलब दूसरे स्थान पर है, ये फॉलो कर रहा है उसको। तो पहला कौन सा हो गया? एमपी, और दूसरा है कर्नाटक, और तीसरा है महाराष्ट्र। तो सही पूछा तो ना पहला सही ना दूसरा सही, कोई भी सही नहीं है, डी है इसका आंसर।
तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री मंत्री जी का नाम है प्रकाश जावड़ेकर ने भारत में तेंदुए की स्थिति रिपोर्ट 2018 पर एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट कहती है कि 2014 से अब तक, मतलब 2018 तक, चार वर्षों में भारत में तेंदुए की आबादी में 60 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। और ताज़े आंकड़ों के अनुसार 2014 में किए गए 7,910 के पिछले अनुमान की तुलना में 2018 में भारत में तेंदुए की संख्या बारह हज़ार आठ सौ बावन हो गई है। मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र राज्यों में क्रमशः मध्य प्रदेश में किंतु कितने तेंदुए सबसे ज़्यादा तीन हज़ार चार सौ इक्कीस, दूसरे स्थान पर कर्नाटक है एक हज़ार सात सौ तिरासी और तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र है एक हज़ार छः सौ तिरासी की संख्या में जो है ये पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर है। तो फर्स्ट कौन है? मध्य प्रदेश, दूसरे पर है कर्नाटक और तीसरे पर है महाराष्ट्र। ठीक है, उन तीनों राज्यों में दूसरे राज्यों की तुलना में तेंदुए की संख्या सर्वाधिक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। Border surveillance system comma Indian maritime situational awareness system और अस्त्र एम के वन मिसाइल नामक तीन सिस्टम हाल ही में विकसित किए गए हैं। किसने विकसित किए हैं ये? किसने बनाया है? डीआरडीओ, इसरो, नासा या जैक्सा? देखिए हैं तो ये स्थानीय है, तो जापानी स्पेस एजेंसी कट जाएगी, नासा कट जाएगा, डीआरडीओ ने इनको बनाया है। ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। तो हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सिंह ने जो है तीन स्वदेशी रूप से विकसित उच्च प्रौद्योगिकी सिस्टम को तीनों सशस्त्र बलों के प्रमुखों को जो है सौंपा है। वो कौन कौन है? भारतीय थल सेना, भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना। देखिए रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा बॉर्डर सर्वेलेंस सिस्टम यानी B O S S, Indian maritime situational awareness system यानी I M S A S और अस्त्र एम के वन मिसाइल जो है इन तीन सिस्टम को विकसित किया है। तो उत्तर क्या है? डी आर डी ओ है। इम्पोर्टेंट है क्या? तीनों के तीनों स्थानिक हैं, डी आर डी ओ ने बनाया है, किसी से नहीं लिया हमने ये। अब इनमें से ही अगर किसी के ऊपर प्रश्न कर लिया जाए तो देखिए बॉर्डर सर्वेलेंस सिस्टम के संदर्भ में विचार करना है। तो बॉर्डर सर्वेलेंस सिस्टम जो है सभी मौसमों में काम करने वाला एक इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलेंस सिस्टम है। इसे सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे को सौंपा है और इस प्रणाली को दिन और रात की निगरानी के लिए लद्दाख सीमा क्षेत्र में तैनात किया गया है। अब दूसरा स्टेटमेंट गलत हो सकता है, कहीं और भी तैनाती हो सकती है इसकी, लेकिन नहीं है, सही है। ठीक है, बॉर्डर सर्वेलेंस है, बॉर्डर की बात हो रही है यानी थल सेना की बात हो रही है, तो थल सेना प्रमुख कौन है? एम एम नरवणे। ठीक है, तो करेक्ट हो गया पहला स्टेटमेंट, करेक्ट हो गया दूसरा स्टेटमेंट सी हो गया, इसका आंसर दोनों के दोनों करेक्ट हो गए। और नौसेना प्रमुख कौन है? करमबीर सिंह। और वायुसेना भदौरिया जी।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश के स्ट्रीट फूड, उसका नाम क्या है, हॉकर कल्चर को यूनेस्को द्वारा अपनी प्रतिष्ठित मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है? किसको? हॉकर कल्चर को। हॉकर संस्कृति एक बहुसांस्कृतिक शहरी वातावरण में स्ट्रीट फूड और भोजन के तरीकों की एक लोकप्रिय शैली है। किस देश की है ये? हॉकर कल्चर को यूनेस्को की धरोहर में शामिल किया गया है। स्ट्रीट फूड भोजन के तरीकों की एक लोकप्रिय शैली तिब्बत, चीन, भारत, सिंगापुर। नाम से हो सकती है क्या भारत की? बिल्कुल हो सकती है। असम की हो सकती है, अरुणाचल की हो सकती है, सिक्किम की हो सकती है, लेकिन भारत की नहीं है। किसकी है? ना तिब्बत है, तिब्बत की ना तो चीन की भी नहीं, सिंगापुर की है ये। ए है इसका आंसर। तो हाल ही हाल ही में जो है सिंगापुर के स्ट्रीट फूड, उसका नाम है हॉकर कल्चर को यूनेस्को द्वारा अपनी प्रतिष्ठित मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में जो है ऐड किया गया है। हॉकर संस्कृति एक बहुसांस्कृतिक शहरी वातावरण में स्ट्रीट फूड और भोजन के तरीकों की एक लोकप्रिय सिंगापुर शैली है। देखिए होता क्या है इसमें, हॉकर केंद्रों में जो है प्राकृतिक रूप से खुले परिसर होते हैं, आपने देखा होगा मूवी में, टीवी में, जिनमें जो है चीनी हो गया, मलय हो गया और भारतीय जैसी विभिन्न संस्कृतियों के भोजन जो है बेचे जाते हैं। सिंगापुर के हॉकर्स विभिन्न प्रकार के व्यंजनों में महारत हासिल करने के लिए जाने जाते हैं, इसलिए यूनेस्को ने ऐड किया है इसको। अब हम अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, भारत में मधुमक्खी पालन का काम असंगठित क्षेत्र में अधिकतम ग्रामीण और आदिवासी आबादी के बीच प्रचलित है। देश में शहद उत्पादन की एक बड़ी क्षमता के बावजूद मधुमक्खी पालन उद्योग अभी भी अविकसित है क्या? मीठी क्रांति मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2018 में शुरू की गई थी। क्या बताइए कौन सा करेक्ट है? पहला वाला स्टेटमेंट, भारत में मधुमक्खी पालन का काम असंगठित क्षेत्र में अधिकतम ग्रामीण और आदिवासी आबादी के बीच प्रचलित है, बिल्कुल करेक्ट है। देश में शहद उत्पादन की एक बड़ी क्षमता होने के बावजूद भी मधुमक्खी पालन उद्योग अभी भी अविकसित है, बिल्कुल। और तीसरा स्टेटमेंट है, इन्हीं सब की पूर्ति के लिए मीठी क्रांति शुरू की गई, लेकिन वो 2018 में नहीं 2016 में शुरू की गई थी। इससे रिलेटेड एक प्रश्न थंबनेल पर भी पूछा है। तो यूपीएससी तो करेगी इस तरह से स्टेटमेंट बनाकर, और पता चला पीसीएस में सीधा सीधा पूछ लिया कि मीठी क्रांति किससे संबंधित है, शहद उत्पादन, चीनी उत्पादन, गन्ना उत्पादन, ठीक है। और कब शुरू हुई? 2016 में। तो थर्ड वाले से कितने कटेंगे? दो कट जाएंगे, फिफ्टी फिफ्टी पे रेशियो आ जाएगा, एक और दो सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए मधुमक्खी पालन और इससे जुड़ी गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए मीठी क्रांति वर्ष 2016 में शुरू की गई थी। केंद्र सरकार की कोशिश है कि आने वाले समय में मीठी क्रांति न केवल सफल हो बल्कि इस लक्ष्य तक पहुंचे कि दुनिया में शहद की दृष्टि से भारत एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर सके। देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए किसानों की एक बड़ी आबादी को साथ लेकर वे कंधे से कंधा मिलाकर चलना होगा। क्या सरकार ऐसा कर रही है? नहीं कर रही है।
देखिए, हाल ही में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने पाँच राज्यों में शहद किसान उत्पादक संगठन कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। इसलिए न्यूज़ में है ये प्रश्न, कुछ तो कर रही है, ठीक है। तो क्यों पूछा गया प्रश्न? क्योंकि हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने, मतलब केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने पाँच राज्यों में, कितने राज्यों में? पाँच राज्यों में शहद किसान उत्पादक संगठन कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। क्यों किया है? ये जो मीठी क्रांति है इसको और बढ़ावा देने के लिए और शहद उत्पादक देश बनाने के लिए भारत को। तो दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, इन सब की प्रैक्टिस कर लेना कम से कम एक बार और दूसरी बार इसका रिवीजन कर लेना। इंपॉर्टेंट होती है एक्सप्लेनेशन, अगर क्वेश्चन वहाँ से ना बने तो यहाँ से बने, ठीक है। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर फिफ्टी टू तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।